आज मैं लेक्चर नमबर नाइन के साथ हाजर हूँ स्क्रेच का चलो स्क्रेच टू स्टार्ट करते हैं जी स्क्रेच टू में अभी तक हमने पिन टूल टक ब्लाक्स समझे हैं कि पिन टूल में यह थारे ब्लाक्स करते हैं तो इसको हम ने समझाया था अच्छा आज मैं तोड़ा पिन टूल के साथ एक प्रोजेट पर काम करता हूं और उसी प्रोजेट में आप लोगों को बताने हो कि हम किस तरह ट्राइंगल बनाते हैं और फिर ट्राइंगल से मफ्तलब शेयप्स हम बनाते हैं करते हैं तो बड़ा एजी है सबसे पहले मैं इस ही लेट करता हूं και प्रोजेश ने क grapp jam जो कि पिन और युकिन से अप पेंसल टाइप का एक स्प्राइट है मैं ओएड करता हूँ ताकि आप लोगो को स्प्राइट का भी पता चल जाए कि हम किस तरह मुफ़ते स्प्राइट के सिचुएशन में यूज़ कर सकते हैं तो इसी सिचुएशन में हम ट्राइंगल ड्रा करते हैं तो ड्रा करने के लिए नॉर्मली हम पेंड यूज़ करते हैं तो इसके में यहां पर एक पेंड प्राइट है यहां वो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ उसका हम केसे लोड करेंगे यहां पर नीचे आके आप लोगों को वही टूल मिल जाएगा यह पेंसल टूल है यह पेंसल स्प्राइट कैसल में ठीक है इसको आप वोके पे क्लिक करें तो आपके स्क्रीन में आप पेंसल एड़ हो गया तो आप जब जो भी चीज़ हम ड्रा करते हैं जब भी हम लाइन ड्रा करते हैं तो इसके लिए हमें पेंट टूल का सहारा लेना पड़ेगा चलिए एक लाइन ड्रा करते हैं तो जब भी हम लाइन ड्रा करते हैं तो हम मूव तूर यूज करते हैं थजित के बाद हम पेले पेन को डाउन करते हैं एध कलर सुरिक करते हैं, ठीक है, set, ठीक है, उसके बाद हम चाहते हैं, कि यह पилась नहім है 7-7 आपय के पेडा था, तो मैं चाहता कहा सब्क्राइब यह गराक्ति के यह आप रूंक वाएशन के आप कर रहो सुआ है, श्यूस कि जो ड्रा किया तो यह दे के पिन की मिडल से लाइन ड्रा हो रही है ठीक है इसका साइज थोड़ा बढ़ाएं पिन का साइज जब आप पढ़ाएंगे से पिन साइज टू मैं यहाँ पर फाइफ और टिन रख लेता हूं ताकि आप उन्हों को समझा जाएं प्रस्क्रीन को तो इसको हम कैसे टीट करेंगे आपने इसी स्प्राइट पर क्लिक करना है कास्टूम पर आना है ठीक है और आपने इसी को तोड़ा सा उठाना है अब देखें यह देखें बिल्कुल सिरे से आप नजर आ रहा है कि हाँ यह पिनसल जो है इस वाले पिनसल को यह भी उसका का आना है तो दोनों कास्टूम तकरीबन सेम नजर आ रहा है कि हाँ इसको बिल्ट भी कर सकते हैं एक ही कास्टूम भी ठीक है तो अब जब आप ड्रा करेंगे तो बिल्कुल यह निप के सिरे से ट्राव होगे तो यह बड़ा इम्पॉर्टन है किस तरह एक लाइन को ड्रा कर ठीक है इसको हम जिरू कर लेंगे देखें अब जब बरन कर लेंगे तो यह उसी मिडल से करेगा अच्छी इसके इलावा मैंने आप लोग को क्लेर टूल भी समझाया था तो जब हम स्पेस पे क्लेर करें तो सब कुछ हो और यह मिडल पे आना चाहिए इसको मिडल पे आना ह ठीक है अच्छा इसके इलावा आप अगर इसको इसके साथ मिलाएंगे यह देखें पोजिशन का जो दूल है पूज एकस वाई तो यह उसी पर आप जाएगा देखें हाँ इसके बात क्लेर करना चाहिए यह देखें पेस पे क्लेर भी हो रहा है सबसे पहले स्पेस पे यह इसके बिल्कुल जीरो दीर पूलिशन पे जला जाता है ठीक है अच्छा तोड़ा सा इसको आप श्रिंक कर लें तक यह पेंसल चोटा हो जाए ठीक है और इसको मैंने डिलीट कर दिया अच्छा एक काम हमेशा याद रखें जो स्पैट डिलीट हो जाता है और इकावर नही हुए होता तो सारा कुछ मुझे इतभारा करना पड़ेगा है करें पिंसल टूल को लें इसके बाद हमिस् och पूजिश्टिय करेंगे 0-0 पर we जब हम प्लैग प्लेट करें तो यह बिल्कुल वसी पूजिश्टिशन पे इसको आना है टीक है अब थोड़ा सा ढूंदा कर ले उए ड्रा कर लेते हैं युद्वासा हम चले छुदे पेर कर लेते हैं लिए यह प्रक्राओ का उरध मिल्थ चल दुद्व तो ये सप्रक्रां तो हम 10 steps समय कर यह क्रोंजी मूदब आप तर्थ हम गितốngरे मसरे लेकिन एक मसला यह है कि यह कास्टूम जो है यह जो स्प्राइड है पेंसल यह इसके मिलर से लाइन कीच रही है तो इसको आपने इसके डिजाइनिंग टूल में इस तरह उपर लाके इस तरह करना है ठीक है तो आप दब देखें पर पर सई हो गया अच्छा जी यहां पर हम अब बिल्कुल मिदल से लाइन कीच आप बिल्कुल पेंसल के निप से यह लाइन बहना यह जाए अच्छे जी इसको आप साइज का चोड़ा करते है बिल्कुल अब अब चोटा होगे जी हमारा काम था कि हम ट्राइंगल के से करते हैं तो ट्राइंगल को खेंचने के लिए हमेचा याद रखें आप लोग को लूप लेना पड़ेगा ठीक है यह सव स्टिप जाके तीक है यह सव स्टिप जाके इसने पिर टार्न लेना है ठीक है हमेशे याद रखें 120 पर टार्न लेना है यह कहां भी कितने दफार करेंगा यह देखें ट्राइंगर इसने केज़िए अच्छा इसमें एक चीज और भी कंट्रोल में आप लोग को मैं समझाता हूं वेट का तोड़ा सा वेट का इसमें डालें यह आप देख रहे हैं क्योंकि ट्राइंगल में तीन लाइन्स होते हैं ठीक है तो मैं चाहता हूं कि यह 100 स्टेप्स मूफ करें एक से कन्वेट करें फिर 120 पे मौल जाएं ठीक है यह एक तपा एक इटरेशन हो गया सेक्ट इटरेशन में यह क्या करेंगा यह पिर 100 जाएगा एक सेक्ट इटरेशन में भी इस तरह तरह तो यह तीन लाइन्स आम लोग के पास बन जाएंगे अच्छा यह तो ट्रैंगल का कोड़ हो गया कि हम कैसे करते हैं आज मैं आप लोग को यह भी जखाने वाला हूं कि मैं किस तरह इसे शेयप बनाता हूं कि इससे मैं कुछ शेयप मनाओक। हमेशे जाद रखें शेयप को तुल्यचा कल्कुलेटर पे आपने वह करना है 360 टोटल एंगल को आपने डिवाइट करना है कितने आपने शेप बनाने 8 तो 45 पे मैंने मौनना है 45 पे और एक आउटर लूप लेना है इसको मैंने पिछली दब भी किया था इसका आप रिपीट इसका आप आपने 8 साइज रखना है अगर 45 डिवे पे मौनना है तो 8 साइज रखना है अब आप अपना प्रोग्राम रंग कर लें यह देखे अब एक फ्रॉफर शेप बन रही है आठ ट्राइंगल को मिलाके आप लोग बहुत समझा जाए नहीं जबर्दस्ट यह उसी जगह पे वापस आके सीधा हो गया यह प्रॉपर एक शेप बन गया चीक है इसके लावा आप लोग इसमें यह बाकी के टूल्स भी चेंज पिन कलर बाय टैन यह भी आप यूज कर सकते हैं ठीक है अर्दफा आप आउटर में रख लिए ठीक है इससे वैट जिरू सेकंट कर ले तक यह जलीजली कर लें यह देखें मैंने यह फटम किया तो यह जलीजली कर लेता है अगर मैं जाता हूँ 16 तो इसको भी आपने डिवाइड करने, 20 तो भी आपने डिवाइड करने, लिए इसका मतलब यह जाता हूँ कि तो के अब आगшें सेब आग गडाने की जाए इसके आगवागा थूरा की हो 5 भाइस बाइस इआखर या 5, इसको सॉला कर लें अब देखें आपके पास ऐस ऑसेघके के तर्फ एसके में ऑपर यहाइस ऐखर यह है। यह आप खम कर सकते हैं तो यह आपके पास आप नगे बच जाए ठीक है इसके अलावा गर आपने इसको 32 करना है इसको आपने पर 11 इशारिया 25 करना है ठीक है 11 इशारिया 25 करना है आप देखें शेफ बनेंगे तादात में ज्यादा बनेंगे ठीक है मतब बद्धिस ट्राइंगल बनेंगे और आप लोगों को एक यूस्पल शेफ लेगा इसको तोड़ा बड़ी सिंप्र कर लेते हैं यह देखें ट्राइड में 32 टाइम्स रिक्यूट हो रहा है ठीक है और आपको पास यह शेफ बनेंगे एक जो कि मैंने लेक्ट्र में समझाया नहीं था लेकिन मैंने बोला था कि मैं समझाया हूँ ठीक है और आपक कृम्स बहुत्यार में समझाया जाता है करेंगों कि जब हम इस पे क्लिक करता है तो इस जाहिर हो जाता है जब हम स्पेसपे क्लिक करते हैं और 27 ट्राइंगल बना लिए यह जरो तो यह गाइब हो जाता से एलावर मिज़ां आपको है साइस अब सब मोके 1 सब है correct को उसको 200 कर लिए यह 32 है अगर आप चाहते हैं कि 64 आपके पास वो बने तो फिर 11 को बोपे आपने डिवाइड करना है 11.25 को आपने डिवाइड करना है 2 पे आपके पास 5 इशारिया 625 इंगल बनेगी 625 ठीक है और अब आपको इसको क्लियर करने तो अब देखिए शेप बनेगा थोड़ा बड़ा बनेगा 200 साइस का बनेगा अच्छा इसमें एक मसला आ रहा है स्टेज का साइस आपके पास अब यह एक्स इक्स पे 200 पे अलाव नहीं करता तो इसके लिए आपको चाहिए कि आप इसको तोड़ा खंब करने यह उपर उपर जो है यह 180 है तो 180 से आपने इसको कम रखना 140 रखना है तो पिर ठीक है आप साही है स्टेज के ओपर ट्राइंगल को आना चाहिए ट्राइंगल प्रेतर नहीं आ रहा पिर आपका शेप सही नहीं बने तेख एक ता प्यारा शेप बनिया इसमें आप पर कलर सको भी डिफरेंट कल्स को भी आप लाई कर सकते हैं तो आपके पास एक बहतरीं डिजाइन वह नही अज के रहे एतना ही इसाहला इसी पर मजीद काम करेंगे आप लोगो और में इन्शाओलः सरकल के शेप समझाऊंगा आप लोगों को मैं परंटऑकों की सेप समझाऊंगा आप अप लोगोंको मैं एक्शागॊन की समझाऊंगा तो ये बड़ा रोसिफ now keep watching and subscribe my channel inform students and familyand everyone to watch सब्सक्राइब मैं चैनल ना भूलियागा मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू गाइज